तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. एक बार फिर से हम लोग शुरू करेंगे एक ऐसे ही अपडेट से जो कि काफ़ी हद तक पिछले वीडियो से ही रिलेटेड है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि जेड कारगिल यानी कि AEW female superstar WWE की तरफ आने वाली है। इस हफ्ते या अगले हफ्ते उनका कॉन्ट्रैक्ट AEW के साथ एक्सपायर हो जाएगा एंड वो WWE के मेन रोस्टर पे बहुत जल्दी आपको देखने को मिल जाएंगी। अब मैंने आपको वहाँ पे बताया कि कई सारे AEW stars WWE के अंदर आ रहे हैं। पहले WWE वाले AEW में जाते थे, अब AEW वाले WWE के अंदर आने वाले हैं। तो ऐसे ही एक और नेम है, एक और अपडेट जस्ट निकल के सामने आई है जिसमें कि WWE काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है एंड ये नेम है गाइस Ricky Starks का। AEW के अंदर रेसलर हैं Ricky Starks, शायद ज़्यादा लोग इनको नहीं जानते, फोटोज़ वगैरह मैं लगा दूंगा। ये हैं Ricky Starks जो कि कोडी रोड्स के काफ़ी अच्छे वाले दोस्त भी हैं, काफ़ी क्लोज है कोडी रोड्स इनके। तो WWE इनमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है। अब इनका कॉन्ट्रैक्ट, इनकी डील एग्जैक्टली कब AEW के साथ एक्सपायर हो रही है इसको लेकर अभी कोई अपडेट नहीं है। अपडेट आएगी तो मैं फॉर श्योर आपको बताऊंगा, लेकिन अभी के हिसाब से बताया ये जा रहा है कि WWE इनमें भी इंटरेस्टेड है। इससे पहले भी अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक बार ये अपडेट आई थी, अब पता नहीं मैंने वो आपको बताई या फिर मैंने इग्नोर किया था उसको, लेकिन अभी ये चीज़ जो है काफ़ी पीक पे आ चुकी है क्योंकि जेड कारगिल की भी अपडेट आई एंड उसके बाद ये अपडेट आई, तो बैक टू बैक ऐसी अपडेट्स आना ना AEW के लिए काफ़ी कंसर्निंग है। इवन डायनामाइट के लिए इनके टिकट्स नहीं बिक रहे हैं, लोग अटेंड नहीं कर रहे हैं, शो खाली जा रहा है। डायनामाइट जो इनका मेन शो है, तो उसके बाद आप सोच ही लो कि रैम्पेज और कॉलिजन का क्या हाल होगा। इवन हमने सुबह में देखा कि किस तरीके से इन्होंने ऑल इन की अटेंडेंस को भी फेक करा, तो AEW के साथ चीज़ें सही नहीं चल रही हैं। CM पंक भी निकल गए, तो क्या लगता है आपको कि AEW का फ्यूचर क्या हो सकता है, कमेंट करके बताना। फिलहाल एक और AEW superstar, AEW wrestler WWE के अंदर आ सकते हैं because WWE is interested in Ricky Starks. आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में, Matt Riddle को लेकर है। Matt Riddle को लेकर हम सबने सुना भी कि रिसेंट में काफ़ी कॉन्ट्रोवर्सी हुई, उसके बाद वो मंडे नाइट रॉ में भी देखने को नहीं मिले थे, WWE ने उनको पुल कर लिया। इवन लाइव इवेंट से भी एडवर्टाइज करके हटा दिया था उनको, मतलब पहले वो एडवर्टाइज थे उसके बाद उनको हटा दिया गया, पुल कर लिया गया वहाँ से भी। उसके बाद हमने सुना कि हो सकता है ये पनिशमेंट भी हो सकती है जो कि कॉन्ट्रोवर्सी हुई है उसकी वजह से। एक और अपडेट ये भी थी कि उनको जो है इलनेस है, ऐसा डेव मेल्जर ने कहा था कि उनके कान वगैरह में कोई दिक्कतें चल रही हैं, इसलिए WWE ने उनको रॉ से पुल किया था। ठीक है, तो अभी इनके रिटर्न को लेकर अपडेट आ चुकी है। आ, ये रिलीज़ वगैरह नहीं हो रहे हैं, काफ़ी सारे लोग चाह रहे थे कि रिलीज़ हो, हाँ उनमें से मैं भी हूँ, लेकिन वो नहीं हो रहा है कुछ यहाँ पे। तो WWE इनके रिटर्न को प्लान कर चुकी है, ज़्यादा नहीं, बस अगले मंडे नाइट रॉ में ये वापस से आ जाएंगे फिर से। तो मुझे लगता है कि ये पनिशमेंट नहीं थी क्योंकि एक वीक के लिए कोई घंटा पनिशमेंट नहीं मिलती है, एटलीस्ट एक महीने के लिए तो बाहर निकालते ही अगर पनिशमेंट होती है तो। ये सही में डेव मेल्जर सही कह रहे थे, इलनेस की वजह से ही जो है एक्चुअली में Matt Riddle को हटाया गया था टेलीविजन पर से, बाकी ज़्यादा कुछ ऐसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी नहीं थी इसके पीछे। तो अगले मंडे नाइट रॉ में Matt Riddle इतनी सारी कॉन्ट्रोवर्सी के बावजूद आपको देखने को मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। अगर हमारे चैनल पे कोई Elias का फ़ैन है तो भाई आपके लिए एक अनफॉर्चुनेट न्यूज़ है। Elias जिनकी स्टोरी लाइन एक बार पीक पे चल रही थी एजीकिल की वजह से, <laughs> कमाल की बात है कि Elias खुद एजीकिल बने तब जाके उनकी स्टोरी चली, लेकिन उसके बाद जब Elias वापस आए तो चीज़ें फिर सही नहीं रही कुछ। तो अभी WWE में काफ़ी टाइम से वो देखने को नहीं मिल रहे हैं, काफ़ी टाइम से एबसेंट हैं। इसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न ये है ना कि Elias WWE contract के अंदर है ही नहीं, ना ही सिर्फ WWE contract में नहीं है बल्कि वो किसी भी कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर नहीं है।
मतलब वो एक फ्री एजेंट है, यानी कि WWE चाहे तो उनको बुला सकती है। अब देखो फ्री एजेंट ऐसे होते हैं ना, उनको चाहे तो कोई इंडिपेंडेंट रेसलिंग भी बुला ले कि हाँ भाई हम आपको एक मैच के या फिर एक अपीयरेंस के पैसे दे रहे हैं, इतने डॉलर्स दे रहे हैं, आप आ जाओ हमारे लिए रेसल कर लो, हमारे लिए अपीयरेंस दे दो। तो इस बेसिस पे WWE के लिए भी वो अपीयर हो रहे थे रिसेंटली में। अब नेक्स्ट जब अपीयर होंगे तो शायद ये उसी तरीके से अपीयर होंगे जब तक WWE या फिर कोई और कंपनी इनको अपने कॉन्ट्रैक्ट के अंदर नहीं लेती है। तो फिलहाल ये बताया जा रहा है। बाकी गाइस आगे बढ़ते हैं, Dolph ziggler की बात करते हैं। Dolph ziggler भी काफ़ी टाइम से एब्सेंट है एंड अभी रिसेंट में मैंने आपको एक अपडेट बताई थी कि Dolph ziggler पिछले 300 दिनों से जो है WWE के अंदर एक भी मैच जीते नहीं है। जीतना तो दूर की बात भाई, कंपीट भी बहुत कम करते हैं Dolph ziggler, तो जीतेंगे तो क्या ही। ऐसे में उस पर काफ़ी सारे फैंस जो है भड़के हुए थे WWE पे कि यार क्या कर रहे हो Dolph ziggler के साथ। तो काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि ये बाहर क्यों है। तो अभी जो है रीज़न निकल के सामने आ चुका है कि आखिर Dolph ziggler क्यों नहीं WWE प्रोग्रामिंग पे देखने को मिल रहे हैं। बीच में एक बार तो वापसी हुई थी लेकिन फिर से गायब है। तो बताया जा रहा है कि WWE ने इनको कुछ भी ऐसे खुद से नहीं बुकिंग वगैरह की वजह से बाहर रखा है, बल्कि एक्चुअली खुद में Dolph ziggler ने ही WWE से कहा कि आप मुझे थोड़ा सा टाइम ऑफ दो, यानी कि WWE के पास शायद प्लान्स होंगे या फिर नहीं होंगे, who knows, लेकिन WWE ने अपनी मर्जी से इनको नहीं निकाला। ऐसा नहीं है कि WWE कह रही है कि अरे हमारे पास प्लान ही नहीं है यार तुम साइड हटो, ऐसा नहीं है। Dolph ziggler ने खुद से WWE से कहा कि आप मुझे थोड़ा सा टाइम ऑफ दो, तो इसीलिए वो अभी करंटली आप कह सकते हो कि ऐसा टाइम ऑफ पे हॉलीडे वगैरह मना रहे होंगे, पता नहीं, लेकिन Dolph ziggler को मेंटल पीस चाहिए होगी, मे बी एक ब्रेक चाहिए होगा, तो इसलिए उन्होंने इस चीज़ की डिमांड करी। हालांकि एज सच कोई हेल्थ इशू नहीं है, क्योंकि यूजुअली रेसलर्स तभी टाइम ऑफ की डिमांड करते हैं जब उनके फैमिली में कोई दिक्कत हो या फिर उन्हें कोई हेल्थ इशूज़ हो। हमने ब्रे वायट के साथ देखा, तो ऐसा कुछ नहीं है Dolph ziggler के साथ, ऐसी कोई अपडेट नहीं है। करंटली Dolph ziggler absent इसीलिए हैं क्योंकि उन्होंने खुद से ही इस चीज़ की डिमांड करी है। अगली स्टोरी कवर करते हैं जो कि है Seth rollins को लेकर। Seth rollins ने भाई अपने इंडियन फैंस को काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया एंड ये सुन के छाती फूल जाती है, नहीं <laughs> बताना आप लोग आपका क्या रिएक्शन इसके ऊपर। अभी इंडिया के अंदर सुपरस्टार स्पेक्टेकल हुआ एंड जो क्राउड ने रिएक्ट किया, यार लव you यार, जितने लोग गए थे ना भाई, मतलब कमाल का रिएक्शन दिया है। WWE वालों ने इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा मेंशन भी किया, इवन स्मैकडाउन पे मेंशन किया, कई सारे रेसलर्स ने, नटालिया ने, इवन अनाउंसर सैरा ने भी इस चीज़ को मेंशन किया कई बार कि क्राउड गजब की लाउड थी। एंड कमाल की बात है कि पाँच हज़ार लोग थे, वो मुश्किल से बहुत होंगे तो छः हज़ार होंगे, एक्सेस बता रहा हूँ, एक्सेस होंगे तो छः हज़ार होंगे। जस्ट इमेजिन अगर WWE इंडिया में ऐसे जगह पे आ जाए जहाँ पे कि पचास साठ हज़ार की क्राउड है, तो फिर क्या होगा ना, मुझे खुद भी नहीं पता, मुझे लगता है पूरा शहर वहर ना हिल जाए, इतना भयंकर हो जाएगा हाइप के मामले में। तो Seth rollins की मैं बात कर रहा था, Seth rollins का भी रिएक्शन निकल के सामने आया इस चीज़ को लेके। एंड Seth rollins कहते हैं कि उनके इस पूरे WWE कैरियर में, ये छोटी बात नहीं भाई, पूरे WWE कैरियर में, यानी उनका पूरा रेसलिंग कैरियर ही ले लो, क्योंकि WWE सबसे बड़ी प्रमोशन है। ऐसा तो ये नहीं है कि Seth rollins कहीं और पे किसी और प्रमोशन में कम्पीट करने गए वहाँ पे क्राउड बहुत लाउड थी, ऐसा तो है नहीं। तो Seth rollins के पूरे रेसलिंग करियर में उन्होंने सबसे लाउडेस्ट क्राउड इंडिया की देखी है। उन्होंने कहा कि मेरे पूरे रेसलिंग करियर में अगर कोई सबसे ज़्यादा लाउडेस्ट क्राउड मैंने देखी है तो वो थी इंडिया की। जिस तरीके से फैंस ने मुझे अप्रिशिएट किया, मेरे लिए थीम सॉन्ग पे मेरे लिए खुद से भी गाया, जॉन सीना पे जिस तरीके से चैंट किया, जो कंप्लीट वहाँ पे सीन था ना मेरे लिए कंप्लीट गूज बम्प वाला था। रॉलिंस कहते हैं कि मैंने तो WWE से कह के रखा था कि देखो भाई उतना दूर ट्रैवल करना है, अगर रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आया तो मैं वापस नहीं जाने वाला हूँ। एंड मैं कुछ उसी लोगों में से हूँ कि अगर मुझे रिस्पॉन्स नहीं आता तो मैं नहीं करता वो चीज़ दोबारा। लेकिन ये जो रिस्पॉन्स आया वो तो एक्सपेक्टेशन से ही ऊपर था, सब कुछ फट गया मेरे अंदर, तो ऐसा कह रहे थे Seth Rollins. तो Seth Rollins काफ़ी सरप्राइज दिखे एंड कह रहे थे कि लाउडेस्ट क्राउड थी जो कि उन्होंने एक्सपीरियंस करा अपने रेसलिंग कैरियर में। तो ये बहुत बड़ी अकॉम्प्लिशमेंट है भाई इंडियन फैंस के लिए। एंड ये सारी चीज़ें सुनने के बाद ना पूरा बिलीव है कि WWE एक प्रीमियम लाइव इवेंट लेके इन फ्यूचर जरूर आएगी, या तो वो अपना खुद का लेके आएंगे या फिर इंडिया के लिए एक स्पेशली अलग PLE design करेंगे, बट ये चीज़ गारंटीड होगी, ये रिकॉर्ड कर लो आप लोग। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आखिरी स्टोरी के बारे में। एंड ये सुनने के बाद तो भाई कई लोग खुश हो जाने वाले हैं, हमेशा कमेंट्स आते रहते हैं कि यार न्यू स्टेज कब आएगा, न्यू स्टेज कब आएगा। तो देखो भाई WWE काफ़ी कुछ चेंज करने वाली है, न्यू स्टेज भी हो सकता है, चांसेस हैं। लेकिन सबसे मेजर अपडेट ये है ना कि न्यू CHAMPIONSHIPS आने वाली है, और ना ही सिर्फ न्यू CHAMPIONSHIPS बल्कि न्यू वेट क्लास एंड बहुत कुछ। अब देखो अभी रिसेंट में हमने नई नई टाइटल्स देखी आते हुए, तो ये कहना थोड़ा मुश्किल है कि भाई वो टाइटल्स रिप्लेस होगी, तो उसके बारे में यहाँ पे बात नहीं हो रही है। वो टाइटल्स जो है वो वही रहेगी, रोमन के पास जो है वो वही रहेगी, या फिर सेथ के पास जो है वो टाइटल्स वही रहेगी, लेकिन इसके बावजूद इसके अलावा कुछ और नई टाइटल्स आ सकती हैं। ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है क्योंकि TKO जो है वो ufc को भी लेके चल रहा है, WWE को भी लेके चल रहा है। तो अब थोड़ा सा ufc का पैटर्न WWE के अंदर भी आने वाला है। अकॉर्डिंग टू बूजर रेसलिंग BW का कहना है, कितना ट्रस्टेड है आपको पता ही है, बताने की जरूरत नहीं है। इनका कहना है कि WWE के अंदर भी अब वेट क्लासेस आएंगे। अगर आपको नहीं पता तो ufc के अंदर होता है वेल्टर वेट या फिर हैवी वेट, तो WWE के अंदर भी कहने को है लेकिन एक्चुअली में उतना नहीं है। एक बीच में WWE के अंदर आया था cruiser weight classic, cruiser weights के लिए था वो, लेकिन फिर वो चीज़ बंद हो गई। तो ऐसे में WWE में भी जो है वो वेट डिवीजन आने वाला है एंड उसके बाद उनके लिए प्रॉपर अलग टाइटल भी आएगी। ये चीज़ कब होगी तो आप एक्सपेक्ट करो रेसलमेनिया 40 के बाद, ये कुछ कहा जा रहा है। अब इतने सारे चेंजेस होंगे तो आप एक्सपेक्ट करो न्यू स्टेज के लिए भी, क्योंकि अब थोड़ी वो वाली भी वाइब देनी है कि हाँ बदलाव हुआ है, तो वो चेंज वाली वाइब देनी है WWE को, ufc को, TKO को, सबको। तो ये सारी चीज़ें आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। ये है लेटेस्ट अपडेट का कहना। तो कुछ नए फॉर्मेट्स आपको WWE के डिवीजन के अंदर मेंस और वीमेंस दोनों में देखने को मिलेंगे। इस वीडियो के लिए गाइस यही अपडेट्स है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को ऐसे ही WWE की फास्टेस्ट न्यूज़ अपडेट्स के लिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट फिर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।